नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel BEd exam पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप से वर्ष 2019 से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। जैसा कि आप कई बार पिछले साल आ, पिछले वीडियोस में आप बोल भी रहे थे, आपका फीडबैक और सजेशन आ रहा था कि हम लोग शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट करें, तो उसी क्रम में ये क्वेश्चन मैंने लिया है और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इस क्वेश्चन को तैयार करते हैं तो इससे बहुत सारे शॉर्ट और very short answer type question भी तैयार हो जाते हैं। तो आइए क्वेश्चन को देख लेते हैं और समझेंगे कि किस तरह से आंसर भी लिखना है। तो कोशिश की है मैंने इस वीडियो में कि आपको कंटेंट जो है आपके आंसर्स के हिसाब से ही वर्ड लिमिट के अनुसार ही यहाँ पर लिखने का प्रयास किया है। आप इसमें थोड़ा बहुत संशोधन कर सकते हैं, थोड़ा बहुत करेक्शन करके अपने आंसर के हिसाब से इसको और बेहतर तरीके से लिखने का प्रयास करिएगा। तो चलिए क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन है हमारा कि adolescence is period of great stress, strain and storm and strike. Explain this statement of Stanley Hall and discuss the characteristics of adolescence. अब इसको हिंदी में समझ लेते हैं कि किशोरावस्था गंभीर संघर्ष, तूफान और तनाव की अवधि है। स्टेनले हॉल के इस कथन की व्याख्या करें और किशोरावस्था की विशेषताओं पर चर्चा करें। तो ये स्टेटमेंट जो है आपका स्टेनले हॉल द्वारा दिया गया था, लेकिन ये किशोरावस्था की उन आ, समस्याओं और उन विषयों के बारे में बात करता है जो किशोरावस्था के दौरान बच्चों को सामना करना पड़ता है, उनका डिफिकल्टी का फेस करना पड़ता है। तो आइए समझते हैं। क्वेश्चन में सबसे पहले आप इस स्टेटमेंट को लिखेंगे और उसके बाद जो है आप जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, जो गुण होती हैं किशोरावस्था में, वो लिखेंगे आप। तो दो भाग में आपका क्वेश्चन है, तो दो भाग में आपका उत्तर भी होना चाहिए। तो पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं। स्टेटमेंट, ये जो भी चीज़ें आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं दोस्तों, ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं और हिंदी में भी देख सकते हैं यहाँ पे। तो क्वेश्चन को देख लेते हैं यहाँ पे हम लोग स्टेनले हॉल को पढ़ते हैं। किशोरावस्था में तूफान और तनाव शब्द को स्टेनले हॉल ने 1904 में अपनी पुस्तक किशोरावस्था में गढ़ा था। मतलब आप लिख सकते हैं कि इन्होंने सबसे पहले इस्तेमाल किया था। तो आप ये पॉइंट जरूर लिखें कि 1904 में सबसे पहले इन्होंने इस्तेमाल किया था। कहाँ इस्तेमाल किया था? अपनी पुस्तक किशोरावस्था में। इंग्लिश में एडोलेसेंस बोलते हैं इसे। तो उनकी बुक जो थी, हॉल ने इस शब्द का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि उन्होंने किशोरावस्था को अपरिहार्य उथल-पुथल की अवधि के रूप में देखा। अर्थात कि इस उम्र में उन्होंने समझा कि ये जो किशोरावस्था होती है, जो टीनेज होता है, यानी कि 13 से लेकर 19 वर्ष का जो एज होता है, इस उम्र में बच्चों के दिमाग में, उनके जीवन में, उनके व्यक्तित्व में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव, बहुत सारी बदलाव आते हैं, बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, बहुत सारी नई नई चीज़ें वो सीखते हैं। तो इसलिए ये उम्र जो होती है इनकी बड़े उथल पुथल वाली उम्र होती है। इस उम्र में देखा कि जो बचपन में वयस्कता की ओर बढ़ने के दौरान होती है। तो ये उथल पुथल कब होती है? जब बच्चे बाल्यावस्था से जस्ट आपके टीनेज में, या फिर आप बोल सकते हैं कि वयस्क होने की कगार पे होते हैं, या वयस्कता की जो दौरान होता है, वयस्कता की जो अवधि होती है उसमें जब प्रवेश करते हैं तो इस प्रकार के उथल पुथल धीरे धीरे आरंभ होते हैं। और जैसे जैसे हम लोग टीनेज में आगे बढ़ते हैं, इस प्रकार की समस्याएं, इस प्रकार की उथल पुथल हमारे जीवन में जो टीनेज में होती है वो बढ़ती चली जाती है। तूफान से आशय है आत्मनियंत्रण के घटते स्तर को। अब देखिए यहाँ पे तूफान वो ना, तनाव, तूफान, तो उस चीज़ों में से तूफान जो शब्द है इसका मतलब होता है कि आत्मनियंत्रण के घटते स्तर, मतलब कि जैसे जैसे हम लोग टीनेज में बढ़ते हैं, तेरह साल, चौदह साल, पंद्रह साल, हम लोग बोलते हैं ना थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, तो जो टीनेज में जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाते हैं, जैसे जैसे वयस्कता की ओर हम लोग बढ़ते जाते हैं, तो हमारे अंदर नियंत्रण, जो हमारा इमोशनल कंट्रोल होता है, सोशल कंट्रोल होता है, मेंटल कंट्रोल, वो बड़ा डिस्टर्ब होता चला जाता है, क्योंकि हम बहुत सारी समस्याओं से घिर जाते हैं। आगे हम पढ़ेंगे कि कौन सी समस्याएँ होती हैं, और पहले भी हमने डिस्कस किया है। तो उन समस्याओं की वजह से क्या होता है, बहुत ज़्यादा हम लोग परेशान रहते हैं। हिंदी में एक अच्छा शब्द है उद्विग्न रहते हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं जो हमें परेशान करती है। तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारे ऊपर चीज़ों की वजह से हम बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन महसूस करते हैं, बहुत ज़्यादा हमें जो है आप बोल सकते हैं कि परेशानियाँ रहती हैं, हर वक्त हम उलझे उलझे से रहते हैं। और तनाव शब्द का मतलब है संवेदनशीलता के बढ़ते हुए स्तर को। और तनाव का मतलब होता है कि ये जो चीज़ें हमारे जीवन में होती हैं, चीज़ें बदलती हैं, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो, मनोवैज्ञानिक हो, हमें समायोजन करने की, एडजस्ट करने की प्रॉब्लम होती है, फ्रेंड्स बनाने की दिक्कत होती है, या फ्रेंड्स के साथ रिलेशनशिप जो होते हैं हमारे, चाहे वो बॉयज़ हो या गर्ल्स हो, जिनके भी साथ में, उनके साथ जो रिलेशनशिप होता है, उनके साथ जो हमारा व्यवहार होता है, उसमें अगर कुछ बदलाव होता है, उसके कारण बहुत सारी समस्याएं होती है। परिवार के साथ समस्या होती है, अपने टीचर्स के साथ समस्याएं होती है। तो इन सारी चीज़ों की वजह से हमारे अंदर बहुत सारे तनाव भी होते हैं, बहुत सारा डिप्रेशन भी आता है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं, इसके कारण स्टेनले हॉल ने किशोरावस्था को जो है एक बहुत ही तूफान और तनाव भरा अवधि के रूप में इसको संदर्भित किया है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। ये स्टेटमेंट आपको लिखना बहुत ही जरूरी है। अब देखिए स्टेनले हॉल के ये जो तनाव का स्थिति होता है, इसमें तीन प्रमुख तत्व होते हैं। पहला क्या होता है, ये आपको लिखना जरूरी है कि इस उम्र में बच्चे अक्सर जो भी टीनेज होते हैं, किशोर होते हैं, वो माता-पिता और अन्य बड़ों के साथ संघर्ष करते हैं। संघर्ष का मतलब ये नहीं होता लड़ाई करते हैं, मतलब ये लगता है कि उनको लगता है कि माता-पिता, उनके बड़े, उनके गुरुजन, उनके टीचर्स उनको हर बात के लिए टोक रहे हैं, तो वो उनके साथ मतलब अगर उनको कोई टोकता है तो वो उस बात को नहीं मानना चाहते, वो चाहते हैं कि नहीं ये मुझे टोके नहीं, मैं जो कर रहा हूँ वो सही है। तो कई बार उनका वाद विवाद होता है, माता पिता के साथ झगड़ा होता है, माता पिता के साथ बहस हो जाती है, तो ये संघर्ष होता है। मनोदशा में व्यवधान परिवर्तन, जल्दी जल्दी मनोदशा यानी कि जो मूड होता है ना, जिसे मूड बोलते हैं हम लोग, मूड में बदलाव होता रहता है। सुबह आप देखेंगे अच्छा मूड है, शाम को ख़राब हो गया, दोपहर को फिर अच्छा हो गया, तो मूड में लगातार परिवर्तन होता रहता है। ये बहुत सारे कारणों से होता है। अगर हम लोग बात करें लड़के या लड़कियों के तो अलग-अलग कारण है, शारीरिक कारण भी है, बाहरी कारण भी है, जैसे सोशल, फिजिकल, मेंटल, ग्रुप में सोशल, बहुत सारे ऐसे फैक्टर होते हैं जो मूड को बदलते रहते हैं। तो टीनेज में ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा होती है। इसके अलावा इस उम्र में जोखिमपूर्ण व्यवहार, चाहे लड़का हो या लड़की, रिस्की बिहेवियर होता है, मतलब ऐसे काम ज़्यादा करना पसंद करते हैं या ऐसे काम को जानबूझकर करते हैं जिसमें ज़्यादा रिस्क होता है, जैसे तेज़ बाइक चलाना, पेड़ से कूदना, चोरी करना। चोरी करना मतलब यहाँ पे हम उस तरह की चोरी नहीं बोल रहा, जैसे कि बच्चे मज़े में चोरी करते हैं ना, जैसे फलों को चोरी करते हैं, कुछ और उठा लेते हैं, इस तरह की गलत चीज़ें जो जोखिम भरे, जहाँ उनको नुकसान होने की संभावना, ऐसे काम अपने आप को ज़्यादा ज़्यादा लिप्त करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं, मतलब ये किशोरावस्था की कुछ प्रमुख विशेषताएं। तो ये तीन पॉइंट आपको लिखना बहुत ज़रूरी है। अब इसको समझ भी लेते हैं। देखिए, माता पिता और अन्य प्राधिकरणों के आंकड़ों के साथ संघर्ष, मतलब जो बड़े होते हैं, अथॉरिटीज़ होते हैं, उनके साथ संघर्ष। किशोरावस्था में जो एज होती है वो विद्रोही एज होती है और इस अवस्था में वयस्क अपने ऊपर दूसरों के अधिकार का विरोध करते हैं। तो जो भी टीनेज होते हैं, जब आपके टीनेज में प्रवेश कर जाते हैं तो उनके ऊपर अगर कोई उनको गाइड करता है या कोई आ, उनको आप बोल सकते हैं ऑर्डर देता है, तो कई बार वो तो मानते हैं और ज़्यादातर समय जो है उसका विरोध करते हैं। उनको लगता है कि ये मेरे ऊपर कंट्रोल करना चाह रहा है, तो वो उससे मतलब लड़ते हैं, झगड़ते हैं, विवाद करते हैं। तो ये चीज़ें होती है क्योंकि वो इस उम्र में ज़्यादा ज़्यादा अधिकार और स्वतंत्रता चाहते हैं। ये पॉइंट अच्छा है, इसको नोट करिएगा। विशेष रूप से अब यहाँ पे देखिएगा, विशेष रूप से किशोर एक ऐसे समय में होते हैं या जब माता-पिता के साथ संघर्ष विशेष रूप से अधिक होने लगता है। तो ये ध्यान रखें कि परिवार के स्तर पर अगर बात करें तो किशोरावस्था में माता-पिता के साथ, अपने भाई बहनों के साथ, बड़ों के साथ जब संघर्ष की घटनाएं उनकी ज़्यादा, मतलब उनके साथ कन्फ्लिक्ट होता रहता है, उनके साथ विवाद होता रहता है। माता-पिता की बातों को मानना नहीं मानना, उसकी वजह से माता-पिता का डांटना, बच्चों का उसके साथ लड़ना या उससे नाराज़ हो जाना, ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं। मनोदशा में चेंज, मूड में व्यवधान। किशोर बच्चों को या वयस्कों की तुलना में भावात्मक रूप से अधिक अस्थिर होते हैं। मतलब जो टीनेज में बच्चे होते हैं उनका मूड जो होता है ना ज़्यादा अनस्टेबल होता है, तो उसमें बदलाव होता रहता है दिन भर। इस अवस्था में कभी-कभी तो अत्याधिक खुशी या कभी अत्याधिक दुख भी हो जाता है। तो ये एक अवस्था होती है और इस अवस्था में बच्चे अक्सर जो है डिप्रेशन का शिकार भी हो जाते हैं। अगला है पॉइंट जोखिम व्यवहार। अब देखिए, जैसे मैंने आपको चर्चा की थी कि इस उम्र में बच्चे जो है जोखिमपूर्ण व्यवहार जो है आ, रखते हैं। बच्चे ऐसे काम करते हैं, लापरवाह रहते हैं, जो नियम होते हैं आदर्शों को तोड़ने का काम करते हैं, ऐसे बहुत सारे काम करते हैं जो असामाजिक है, जो कि नहीं करना चाहिए। असामाजिक काम करने की जो उनकी प्रवृत्ति होती वो भी बढ़ जाती है। तो ऐसे काम करते हैं जो जोखिमपूर्ण है, शायद हो सकता है समाज के हिसाब से नैतिक रूप से गलत भी हों, जैसे कि नशा करना शुरू कर देते हैं, गाली गलौज करना सीख लेते हैं, गलत सम आ, आप बोल सकते हैं गलत कंपनी में या गलत समूह में जाना शुरू कर देते हैं। तो ये गलत तरीके की चीज़ें भी इस उम्र में विकसित होती हैं। तो ये पॉइंट्स आपको ज़रूर लिखने हैं। आपको अगर आपका ये क्वेश्चन लॉन्ग आंसर टाइप में आ जाए, यानी कि 500 शब्दों वाले प्रश्न में आए, तो आप ये तीनों पॉइंट को जैसे मैंने एक्सप्लेन किया वो करें, अन्यथा अगर शॉर्ट में आए तो सिर्फ इन तीनों पॉइंट का नाम लिख दें। तो आप समझ गए कि किस तरह से आपको क्वेश्चन को एडजस्ट करना है।
अब ये इंग्लिश में भी है तो आप बिल्कुल देखिए, अगर आपके शॉर्ट आंसर टाइप यानी कि 200 शब्दों का होगा तो आप सिर्फ इतना पॉइंट लिखेंगे, चाहे हिंदी में हो चाहे इंग्लिश में। लेकिन जब इंग्लिश में आपका हो या हिंदी में, जब आपका ये 500 शब्दों में आए तो इन पॉइंट्स को आपको एक्सप्लेन भी करना पड़ेगा। तो याद रखिए कि क्वेश्चन को किस तरह से आपको एडजस्ट करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप देखते हैं जो एडोलेसेंस के दौरान जो मुख्य कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जो मुख्य बदलाव होते हैं, ये कुछ पांच प्रकार के मुख्य बदलाव होते हैं। मैंने इनको डिटेल में लिखा है। मैंने जैसा आपको बताया कि अगर 200 शब्दों के क्वेश्चन में आपका ये प्रश्न पूछा जाता है शॉर्ट आंसर टाइप में, तो सिर्फ इन अवस्थाओं के नाम, इन मेन जो गुण है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, उनका नाम लिखिएगा। अगर 500 शब्दों में यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में आए तो इनको आपको एक्सप्लेन भी करना पड़ेगा। तो there are five universal concomitant of changes that occur during adolescence, मतलब कि दो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो आपकी इस उम्र के जो दो आपके मुख्य पांच कॉन्कॉमिटेंट्स हैं आपके, उनको आपको यहाँ पे लिखना है। तो आप इनको यहाँ पे इस तरह से लिख सकते हैं, पांच कॉन्कॉमिटेंट्स जो हैं आपको उनको यहाँ पे एडजस्ट करना है, लिखना है। पहला कॉन्कॉमिटेंट क्या है आपका, यानी जो कैरेक्टरिस्टिक्स इसको लिख सकते हैं आपका बायोलॉजिकल डेवलपमेंट। तो इस उम्र में जैविक विकास जो है आपका सबसे प्रमुख कैरेक्टरिस्टिक्स है। इसके अंदर आपका क्या होता है, देखिए सामान्य रूप से यौवन का विकास होता है, लड़के लड़की जो है अब युवक और युवती बनने की प्रक्रिया में होते हैं। इसके बाद वृद्धि में गति, तो जो उनके विकास की गति होती है वो उस समय तेज होती है। प्रजनन संबंधी परिवर्तन, शरीर में प्रजनन संबंधी परिवर्तन होते हैं, चाहे लड़के हों या लड़कियों में, ऐसे जो हमारे मानव अंग है उनमें विकास होता है, उस तरह से उनमें हार्मोनल चेंजेस होते हैं। मस्तिष्क का भी विकास होता है, तो मस्तिष्क मतलब ब्रेन का भी डेवलपमेंट होता है, ब्रेन अब ज़्यादा अच्छे तरह से फंक्शन करना शुरू कर देता है, अच्छे से एक्टिव हो जाता है। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक क्या है, तो अगर आपसे सिर्फ 200 शब्दों वाले क्वेश्चन में ये पूछा यानी शॉर्ट आंसर टाइप में, तो सिर्फ आपको इन स्टेजेस का नाम लिखना है, जैसा कि यहाँ पे दिख रहा है आपका, इन स्टेजेस का नाम लिखना है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए यही प्रश्न लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में, तो इन स्टेजेस को जैसे कि मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया आपको एक्सप्लेन भी करना पड़ेगा। तो आप समझ गए होंगे। इसके बाद संज्ञानात्मक विकास होता है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी बच्चों में होता है। तो कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर क्या होता है, देखिए इनका सैद्धांतिक दृष्टिकोण बदलता है, मतलब कि चीज़ों को समझते हैं, प्रैक्टिकली चीज़ों को समझने का कोशिश करते हैं, उनका संज्ञानात्मक क्षमता में सुधार होता है। तो जो चीज़ें वो लोग समझ रहे थे, जो चीज़ें अभी हम पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, या जो भी चीज़ें, उसमें और ज़्यादा बेहतरी होती है, और ज़्यादा इंप्रूवमेंट होता है। काल्पनिक और अमूर्त सोच, अब हम लोग इमेजिनेशन के द्वारा भी चीज़ों को सोच पाते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो हमारे सामने नहीं हैं उनके बारे में भी हम अपने अनुभव, अपने नॉलेज के आधार पर उनके बारे में सोच सकते हैं। ऐसी समस्याओं का समाधान करने के लिए अपने पुराने नॉलेज का यूज़ कर पाते हैं। मेटाकॉग्निशन, अब यहाँ पे देखिएगा मेटाकॉग्निशन। मेटाकॉग्निशन का मतलब होता है कि बड़ी-बड़ी समस्याओं, बड़ी-बड़ी चीज़ों के बारे में हम सोच पाते हैं, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स चीज़ों को जोड़कर सोचने की प्रक्रिया में हम सक्षम हो। सापेक्ष सोच मतलब कि रिलेट, रिलेटिविस्टिक, दो चीज़ों को जोड़कर आपस में हम लोग सोचने की क्षमता रखते हैं। मतलब कि मान के चलिए आप ताजमहल के बारे में सोच रहे हैं और आप सोच रहे हैं अपने घर के बारे में, तो ताजमहल तक पहुंचने में आपके घर से कितना समय लगा, इन दोनों चीज़ों को जोड़कर आप मतलब एक प्रक्रिया बना सकते हैं, एक प्रोसेस सोच सकते हैं।
बुद्धि में वृद्धि होती है इस उम्र में, आपको पता है विजडम बढ़ता है, रिस्क टेकिंग बिहेवियर बढ़ता है और इनोवेशन बढ़ता है। विरोध की भावना भी आपको, जैसे मैंने आपको बताया, विरोध की भावना भी इस उम्र में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जोखिम लेने की आदत बढ़ जाती है, दिमाग में वृद्धि होती है। तो ये सारी चीज़ें आपकी होती है। इसके अलावा मनोवैज्ञानिक विकास होता है, जिसे हम लोग बोलते हैं साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट। तीसरा पॉइंट क्या है? साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट, मनोवैज्ञानिक विकास। और चौथा पॉइंट है आपका सोशल डेवलपमेंट। तो सोशल डेवलपमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों के विकास में, टीनेज के विकास में, जो कि आगे चल के उनके भविष्य की आधार के रूप में काम करता है। इस उम्र में जो सामाजिक विकास हमारा होता है वो हमारे व्यक्तित्व के निर्माण में, हमारे सामाजिक रूप से हम कितने परिपक्व हैं, समस्याओं का समाधान करने में, किस तरह से समाज में व्यवहार करना, उसमें हमें मदद करता है। तो इस उम्र में देखिए क्या पॉइंट हम लिख सकते हैं यहाँ पे। इस उम्र में हम अपना सामाजिक पहचान बनाने का प्रयास करते हैं बच्चे, स्व की अवधारणा, मतलब कि सेल्फ का कॉन्सेप्ट विकसित करते हैं कि मैं भी कुछ हूँ, ये भावना उसके बच्चों के अंदर विकसित होती है। अपनी पहचान, स्वयं की पहचान, पहचान की समझ उनके अंदर विकसित, सेल्फ की आइडेंटिटी उनके अंदर विकसित होती है और वो उसे बनाने का पूरा प्रयास करते हैं, चाहे वो अपने दोस्तों के बीच में हो, अपने मित्रों के बीच में हो, अपने आस पड़ोस के बीच में हो या अपने माता पिता के बीच में हो। पर्यावरण के अपने आसपास में जो भी चीज़ें हो रही है उसकी पहचान करते हैं, आसपास में जो चीज़ें उसके हिसाब से अपने आप को एडजस्ट करते हैं। इनके अंदर अब जो है सेक्सुअल ओरिएंटेशन, यानी कि बोलते हैं यौन अभिविन्यास और उनकी पहचान, मतलब कि मेल फीमेल के बीच में आइडेंटिटी होती है, उनके बीच में पहचान कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपके स्त्री पुरुष के बीच में आकर्षण की जो भावना होती है वो भी इस उम्र में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उसके बाद सेल्फ एस्टीम, सेल्फ एस्टीम मतलब अगर इनको कोई कुछ बोल दे तो इन्हें बुरा भी लगता है। अगर चार लोगों के सामने बच्चे को डांट दिया जाता है उसके सेल्फ एस्टीम, उसके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचती है। तो इस उम्र में ये वाली भावना प्रबल होती है, जबकि बचपन में बच्चे में ये भावना बहुत कम होती है, अगर डांट भी दिया जाए तो उतना बुरा नहीं मानता। तो इस उम्र में बहुत ध्यानपूर्वक बच्चों की देखभाल करनी पड़ती है, उनके आत्मसम्मान को ठेस ना पहुँचे ऐसा कोई भी काम नहीं करना चाहिए, बहुत ही सावधानीपूर्वक बच्चों के साथ व्यवहार किया जाना चाहिए। और इस उम्र में हम लोग रिलेशनशिप भी बहुत सारे बनाते हैं। रिलेशनशिप किसके साथ बनाते हैं? रिलेशनशिप बनाते हैं या समझते हैं अपने माता-पिता के साथ, दोस्तों के साथ, और रोमांस संबंधी भी गतिविधियां होती हैं। आपको पता है लड़के लड़कियों के बीच में इस उम्र में जो है रोमांटिक जो होते हैं, बोलते हैं ना रोमांटिक, ऐसे भी रिलेशनशिप इस समय में बिल्ड होते हैं। तो रिलेशनशिप बिल्ड करते हैं हम लोग इस उम्र में। और आखिरी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है संस्कृति, समाज के प्रति। तो देखिए संस्कृति और समाज के प्रति भी हमारा जो है अब दृष्टिकोण बदलता है। अब इस उम्र में हम लोग क्या करते हैं, देखिए हमको समझाता है। स्वायत्तता की भावना विकसित होती है, ऑटोनॉमी, मतलब कल्चर के प्रति हम सोचते हैं कि हमारा भी जो है योगदान होना चाहिए, तो हम लोग उसमें अपना योगदान करते हैं। सामाजिक भूमिकाएं और जिम्मेदारियां, देखिए अब हम अपनी जिम्मेदारियों को समझते हैं कि समाज के प्रति हमारी क्या जिम्मेदारियां और हम क्या योगदान कर सकते हैं, हमारी क्या भूमिका हो सकती है या क्या हमारी भूमिका है, इसको समझने का प्रयास करते हैं, अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह करने का प्रयास करते हैं ताकि लोग हमारी प्रशंसा करें, मैं भी समाज का एक अच्छा नागरिक बन पाऊँ। विश्वास प्रणाली का विकास, उसके बाद आपको बिलीफ होने लगता है, अपने ऊपर बिलीफ होता है, दूसरे ऊपर आप बिलीफ करना शुरू करते हैं, विश्वास करने की प्रक्रिया आप शुरू करते हैं।
इस उम्र में आपको लैंगिकता का भी अनुभव होता है, यानी कि लैंगिकता का मतलब होता है कि आपको मेल फीमेल की जो भावना होती है ये प्रबल होती लगती है। आप समझने लगते हैं कि ये काम मेरे जो है लड़के करते हैं, ये काम लड़कियां करती हैं। तो इस तरह की अवधारणा जो है अब धीरे धीरे जो है आपके अंदर बढ़ती है। इसके अलावा सेक्सुअलिटी का जो कॉन्सेप्ट होता है वो भी अब आप धीरे धीरे समझते हैं। कानूनी मुद्दे, अधिकार और विशेषाधिकार, इन सारी चीज़ों से आप परिचित होते हैं, उनका उपयोग करना सीखते हैं और बड़ों से भी इसके ऊपर चर्चा करी जाती है। सामान्य मुद्दे जो भी आपके आसपास में होते हैं उसमें हम ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, चाहे वो पॉलिटिकल हो, सोशल हो, फ्रेंड्स का हो या फैमिली वाला कोई भी मैटर हो, इसमें हम लोग समझने का प्रयास करते हैं, उसमें अपने आप को शामिल करते हैं और बेहतर तरीके से समझते हैं। इस उम्र में जो बहुत बड़ी समस्याएं होती हैं, शराब का सेवन, अवैध नशीली दवाओं का प्रयोग, ये बहुत ज़्यादा कॉमन होता है, बच्चों के अंदर देखे जाने देखी जाती है। और इस तरह की समस्याएं बच्चों में होना, इस तरह के अवसादों से ग्रसित होना, इस तरह की बीमारियों से, इस तरह की गलत चीज़ों में ग्रस्त हो जाना बहुत ही कॉमन होता है बच्चों के। इसके अलावा जो भी समाज में हम रहते हैं उसका भी प्रभाव बच्चों पे बहुत गंभीर रूप से पड़ता है। अच्छा समाज है तो अच्छी तरह का प्रभाव और बुरा समाज है तो बुरे तरह का प्रभाव पड़ता है, उससे हम चीज़ों को सीखते हैं। तो आपने देखा ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें बिल्कुल लिखना है और अपने एग्जाम को किस तरह से आपको ये पॉइंट्स को लिखना है। तो ये जब भी क्वेश्चन आए, जैसा मैंने आपको डिटेल में सारा आंसर दिया है, आप भी अपने क्वेश्चन के हिसाब से आंसर को लिखेंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये जो भी चीज़ें मैंने बताने का प्रयास किया है आपको कुछ ना कुछ मदद जरूर करेगी। अगर मेरा प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें जिससे कि आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।